मुझा जी हाँ दोस्तों तो आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं केरेविन प्रेमेंटीक के मैच नमबर 21 के बारे में टोकी केला गया के साथ में ब्रेथवेंट की तीम का मुकाबला हुआ बड़ा दिल्चस मिसमता ये मुकाबला हुआ और डेरन सेमी की तीम यानि स्टी लूस के अलसॉग सुफिस, सिकेट्स, अन्डेविस पैटरीज के बर्डियार ये मैच केला गया जिसकी हम आप सबको complete करीगे से highlight CPL 2019 match 21st by sports journey इसके अदर में आप सबको पकाएंगे इस वीडियो के अदर देगे इस match के अदर में total क्या क्या चीज़े हुई और सबसे पहले एक चीज़ और भी बता दे लिए कि टेरेंस सेवी के team ने अभी तक जो है इस वकद CPL 2019 के अदर still alive है जो के play-offs के लिए semi-final के लिए यानि qualify कर सकती है इस वकद चुके जो है चौते नफर के team है ST Lucia Zogs जिसके सिर्फ दो match जीते है और एक match बारिश के वज़ा से draw हो गया था जिसमे एक point जो है ST Lucia Zogs के यानि टेरेंस सेवी के team को मिल गया था जिसके बदोला जो है 5 point के साथ चौते नफर में बराजबान है ST Lucia Zogs के team इस वकद CPL 2019 के अदर में और आज की इस match के अदर में 17 किसम की पता जो है ST Lucia Zogs ते हासिल करी यानि टेरेंस सेवी के team तो दोस्तों क्या हुआ इस match के अदर में कफसील से आप सब को बताते हैं तो वीडियो को दोस्तों एड तक देखिएगा और चैनल के उपर पर फॉस्ट आप अगर आए है तो एक चोड़ी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों चैनल को ज़ूर सब्स्राइब कीजिए साथ में बेल आइक और पे किलिक कीजिए ताके आप स्पोर्ट स्टेटी की लेटेस्ट वीडियो को हासिल कर सकें नोटिफिकेशन की तरिया और अगर आप स्टी लूस्या जोग्स यारी डेरें सेभी के बहुत ही बड़े प्रैन है या ब्रैथ वेट की चार्ट शकी लगाने पे मशूर है उनके बहुत बड़े पैन है तो गाइस इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और साथ में कॉमेट भी आपने जरूर करना है उनके हावाले से तो दोस्तों बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ सब्सक्राइब करना है तो अच्छी तरीके से उनके बड़े पैटिंग करी जिसमें जो है 36 रन उनों ने बनाए और उसके बाद पॉलिक एंगरम जिरो ने समदर्स किसम की पिछले मैंचिंस के अदर में 50 लगाए थी लेकिन इस मैंच में 21 बना के आउट हो है जिसमें एक और और एक सिक्स चामिल था 130 बनाउट का स्ट्राइक लेट था और फिर पाद बनाउट के अगर बाद करें तो दूस्तों 17 बनाउट ने स्कोर किये जस्ट 14 बोल के उपर में एक और और लगाने में काव्याब रहे ने एक पाद स्ट्राइक रेट था और फिर पाद बनाउट के रड़ करें तो 27 बनाउट ने स्कोर किये 23 बोल एपेस करी जिसमें एक चौका और एक शिक्स चामिल था 117 counter strike rate था फिर कपका देर्ट सेमी आये और तुफाणी इनिक्स के लिए जस्ट 13 गोल्स के उपर में 30 रंस उनों ने बनाये जिसमें 3 पोर्स एंड 16 चामिल था और स्ट्राइक रेट के अगर बात करें तो पूरी रिक्स पैसा स्ट्राइक रेट देखने को नहीं मिला चूंके 157 counter strike rate था तो इस लिहाज से 20 ओवर्स के अंदर 8.25 के रंडेट से 165 ते उपर में स्टी लूस्या जोक्स का टोटल हुआ और जिसमें 6 खिलाडी के नुक्साथ उनको उठाना पड़ा दोस्तों अगर बॉलिक कार्ट में नदर डाले तो पाकिस्तानी पास बॉलर कौहमन हफीस ने इस मैच के अंदर की सबदस किसम की बॉलिक करी जिसमें 4 अवर उनों ने कर इसके साथ ही जो है अगर बात करें दोस्तों स्टी केट्स एड डेविस प्रेट्न की जोके ब्रैट्वेट इस टीम की कैप्टेन है दो रन बना की ही सिर्फ आउट हो गए उसके बात अगर बात करें तो इस टीम के अंदर पोटेंशल तो दूस्तों बहुत है बगर ओपनर हपीज जैसे मैस्वेंट इस टीम के अदर शाविल वो फैवियल एलन इस टीम में शाविल है बगर जो है कुछ खास कते में नाकाम रहे 29 रस मौंबर हपीज ने बनाई जिसमें सिर्फ एक सिक्स शाविल था 93 के स्ट्राइग रेट्स और उने खेला अगर बात करें एविल जो कि बहुत ही बढ़ा नाम है और जब चलते हैं तो क्या हूप की सबकी खेलते हैं सिर्फ 10 रन बना सकें जिसमें 2 वोट चामिल थे 74 का स्ट्राइग रेट का और अगर डी सी टॉमस की बात करें तो 9 रन बना के वो आउट होगे 69 का उनका स्ट्राइग रेट था फिर अग अगर आपको बहुत जीतना है तो एंट्रीस 10 या 12 रन जो है या 15 रन टेक्सिमम जो है टेल एंटर जो पर चोड़ने चाहिए वो भी मुश्किल से वो बना सके तो बना सकें तो बना सकें तो इस तरीके से 145 रन ही सिर्फ एस्टिकेट्स और डेविस बैटरीस बना सकी जो कि अपने 20 उकारा ओवर्स उनके खतम हो गए थे और 9 खिलाडी के नुकसार उनको उठाना पड़ा बना सकें अगर बात करें टेरेस सेवी की बैटिक तो अच्छी नहीं बना सकें बना सकें बना सकें अच्छी बैटिक उन्हों ने करवाई नहीं पोर ओवर उन्हों ने करवाई जिसमें एक बैटेल ओवर करवाया ओवर्स देके तीन विकिट उन्हों ने हासिल करें उसके बात अगर बात करें हार्डनेस विल जोईल को जो है प्लेयर ऑफ दा बैश मिला और डेरेंस सेवी को बहुत-बहुत मुबारख हो जो के अभी तर जो है ए ने करआगे निए आऑयर से बात करें सिर्धा दर बात है करेंद झाल गया डेत्कर मुझे झाल झाल